गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम अपनी साइंस का थर्ड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। उसका नाम है cloth materials fibre to fabric. ठीक है, अब फाइबर टू फैब्रिक का क्या मतलब है, क्लोथ मटेरियल्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। कौन-कौन से फाइबर्स होते हैं, कहाँ से मिलते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम अपने इस चैप्टर में समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारे चैप्टर में क्या है, क्या-क्या हमको पढ़ना है। तो you will study about fibres and fabric, wool, ठीक है, वुल की पूरी प्रोसेसिंग है, फिर types of wool and silk. तो हमको दो चीज़ें पढ़नी हैं, wool and silk. Okay, wool और सिल्क मीन्स दोनों क्या हैं, दोनों हमारे एनिमल फाइबर हैं। ठीक है, अब एनिमल फाइबर क्या होते हैं? ऐसे फाइबर जो हमको एनिमल से मिलते हैं, एनिमल फाइबर, और ऐसे फाइबर जो हमको प्लांट से मिलते हैं वो प्लांट फाइबर। हमको इस चैप्टर में जो पढ़ना है वो एनिमल फाइबर्स के बारे में पढ़ना है। ठीक है, fibres that yield from animal. और इनमें भी कौन-कौन से फाइबर हैं हमको जो पढ़ना है वो हैं हमारे वुल एंड सिल्क। ठीक है, इनसे रिलेटेड थोड़ी और अदर चीज़ें भी हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, इस चैप्टर में आपको कुछ न्यू वर्ड्स पढ़ने पड़ेंगे। तो जो न्यू वर्ड्स आपको पढ़ने हैं वो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है कैटरपिलर। ठीक है, पहला न्यू वर्ड कौन सा है? पहला न्यू वर्ड है कैटरपिलर। कैटरपिलर क्या होता है? लार्वा ऑफ सिल्क मॉथ। ठीक है, लार्वा क्या होता है? जैसे आपने देखा होगा कुछ एनिमल्स होते हैं जिनके यंग वंस होते हैं, जैसे काऊ, काऊ का यंग वन काफ, ठीक है, और, उम, शीप इसका यंग वन लैम, गॉट इसका यंग वन किड, ठीक है, ह्यूमन में चिल्ड्रन। तो ऐसे ही जो सिल्क वॉर्म होती है, सिल्क मॉथ, उसको मॉथ भी बोलते हैं और वॉर्म भी बोलते हैं। ठीक है, तो उसका जो छोटा सा एक यंग वन बोल सकते हैं उसको अपन, छोटा सा जो फॉर्म होती है उसकी, इंसेक्ट फॉर्म, इनिशियली फॉर्म, उसको बोलते हैं हम लार्वा। ओके, फिर है ककून। अब ककून क्या है? अब लार्वा के बाद में एक स्टेज, एक स्टेज और आती है नेक्स्ट, जैसे ह्यूमंस में होता है ना, अम, चाइल्डहुड, टीन एज, एडल्ट, ऐसे होते हैं ना। तो ऐसे ही पहला हम ये मान लेते हैं लार्वा। लार्वा के बाद में जो नेक्स्ट स्टेज आती है उसको बोलते हैं हम प्यूपा। कौन सी स्टेज होती है? प्यूपा।
ठीक है, तो जो प्यूपा स्टेज होती है सिल्क वॉर्म की, उस प्यूपा स्टेज में वो अपने आप को कवर कर लेता है। किससे? एक स्पेशल थ्रेड से, स्पेशल फाइबर से, जो उसकी बॉडी से ही सीक्रेट होता है सब्सटेंस, तो उससे वो अपने बॉडी को कवर कर लेता है। उस कवर्ड स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम ककून। ओके, कोकून या ककून। फ्लीस, फ्लीस क्या होते हैं? The hair, third one cocoon हो गया, थर्ड क्या है? Fleece. Fleece, the hair that are removed from sheep और अदर एनिमल्स। ठीक है, अब फ्लीस क्या है? फर, फर बोलते हैं ना, तो ऐसे ही फ्लीस। तो फ्लीस क्या होता है? कोई भी एनिमल है जिसके बालों का यूज़ हम किसके लिए करेंगे? वुल फॉर्म करने के लिए। तो हेयर रिमूव्ड फ्रॉम शीप और अदर एनिमल्स, उन रिमूव्ड हेयर को क्या बोलेंगे हम? फ्लीस। शेयरिंग, अब शेयरिंग क्या है? Shaving of sheep's body to obtain fleece. ठीक है, अब जो रिमूव्ड हेयर हैं उनको तो क्या बोल रहे हैं हम? फ्लीस। और जिस प्रोसेस के थ्रू फ्लीस हमको मिलेगी, जैसे, अ, जो बार्बर्स होते हैं वो सीजर से हेयर को कट करते हैं बाय कटिंग, ठीक है, शेविंग। तो जिस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू इन बालों को, हेयर को बॉडी से रिमूव किया जाता है, उस प्रोसेस का नाम क्या है? शेयरिंग। ओके, फिर नेक्स्ट है स्कॉरिंग। अभी क्या है? Washing of fleece in tank to remove dust and grease. Scouring क्या होता है? स्कॉरिंग मीन्स जो फ्लीस मिली, अब बाल जो होंगे शीप के, डर्ट भी होती है उसमें, डस्ट भी होती है, है ना, तो उनको वॉश करना पड़ेगा। तो वॉश करने की जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को बोलते हैं हम स्कॉरिंग। फिर अगला जो टर्म है, जो आपको न्यू टर्म जो आपको मिलेगा इस चैप्टर में, वो है सेरीकल्चर। अब सेरीकल्चर क्या है? देखिए, वुल किससे मिलेगा? शीप से। सिल्क किससे मिलेगा? सिल्क मॉथ से। तो सिल्क मॉथ को पालना पड़ेगा ना, पालेंगे, ठीक है, पालना मीन्स रियरिंग करेंगे। तो रियरिंग ऑफ सिल्क मॉथ, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? सेरीकल्चर। ठीक है, मीन्स सिल्क मॉथ को पालना। ठीक है, फिर है सिल्क वॉर्म। तो सिल्क वॉर्म का मतलब तो हमको पता ही पड़ गया, the larva that hatch out egg of silk moth also called caterpillar.
सॉर्टिंग, अब सॉर्टिंग क्या है? Separation of different type of hair of sheep that have different texture. कुल मिला के हम ये बोल सकते हैं कि जब हम शीप के बालों को शेप करते हैं तो उसमें कुछ बाल की लेंथ बहुत ज़्यादा होगी। मान लो कोई इतना बड़ा बाल है या कोई छोटा है, कोई इतना छोटा है, कोई और बड़ा है, कोई इस टाइप का है, तो ये डिफरेंट टेक्सचर हो गए हेयर के। अब इनको क्या करना है, इनको सेपरेट करेंगे, ये इस साइज़ के अलग, इस साइज़ के अलग, ये वाला साइज़ अलग, ये अलग, ये अलग, इस तरह से जब उनको सेपरेट करेंगे तो ये जो सेपरेशन है <coughs> डिफरेंट टाइप के हेयर का, इसको बोलते हैं हम सॉर्टिंग। फिर है ऑक्यूपेशनल हैजार्ड। ऑक्यूपेशन मतलब जॉब, ऑक्यूपेशन, ओके। हैजार्ड मतलब परेशानी, मुसीबत, रिस्क। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो कि कोई एक पर्टिकुलर जॉब या पर्टिकुलर प्रोफेशन में रिस्क होते हैं, उनको बोलते हैं हम occupational hazard, means risk associated with one's occupation. Reeling, the process of taking out threads from cocoon is make silk yarn. Silk yarn बनाने की जो प्रोसेस है उसको बोलते हैं हम रीलिंग। चलिए, तो हम सेवेंथ क्लास का थर्ड चैप्टर अब स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप अपनी बुक ओपन कर लीजिए और पेज नंबर 28 पर आ जाइए, ठीक है। चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा वह है fibres and fabric. So clothing is one of our basic necessities. Clothes are stitches from the fiber fabric. Fabrics have a variety of texture, but each type of fabric is prepared by weaving the fibers. Fiber can be described as standards of some materials. They are the raw material from which fabric or textile for our clothes is prepared. Different fabrics have different type of fibers. Okay, हमारे जो कपड़े होते हैं वो हमारी बेसिक नीड होते हैं। कपड़े किसी से भी बहुत सारे फाइबर से बनते हैं, ठीक है। और ये जो फाइबर्स होते हैं वो डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं। अब उनके टाइप क्या-क्या हो सकते हैं, तो देखिए ये है type natural and man made fibres. Different type of fibres have been classified into natural fibers and man-made fibers. The natural fibers are obtained from natural sources. They can be अब कौन-कौन से हो सकते हैं? Fibres of plant origin like cotton and jute, and second one is fibres of animal origin like wool and silk. Okay, तो देखिए जो फाइबर है वो कितने टाइप के हैं? दो टाइप के हैं, natural fibres and man made fibres. Natural fibre फिर दो टाइप के होते हैं, एक होता है, अ, प्लांट फाइबर और दूसरा होता है एनिमल फाइबर। ओके, और मैन मेड फाइबर क्या है? The man made fibre are synthetic fibre. Man made fibre को हम सिंथेटिक फाइबर भी बोलते हैं। These are made from petrochemicals. These are rayon, nylon, polyester and acrylic. ठीक है, ये नाम याद रखिए, क्वेश्चंस आएंगे, उन क्वेश्चंस में से किसी का एक आंसर हो सकता है। Man made fibre, give some example of man made fibre. So answer is there are, uh, rayon, uh, sorry, these are rayon, nylon, polyester and acrylic. In this chapter we shall study about the fibers obtained from animals. ठीक है, मैंने चैप्टर की स्टार्टिंग में ही बताया था हमको इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, एनिमल फाइबर्स को पढ़ना है। ठीक है, अब यहाँ आपको तीन ब्यूटीफुल पिक्चर्स नजर आ रही हैं। पहली पिक्चर किसकी है? यह है शीप। ठीक है, ये, ये है शीप, ये शीप, और ये क्या है? अंगोरा गॉट, और ये क्या है? यॉक। तीन एनिमल हैं, पहला है शीप, दूसरा अंगोरा गॉट और तीसरा है याक। तीनों इंडियन हैं, इंडिया में तीनों मिल जाते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Wool, wool is prepared from under hair of those animals which have their, which have hairy skin. अब ये तीनों एनिमल दिख रहे हैं आपको, तीनों एनिमल्स की हेयरी स्किन है। तो इनके जो अंडर हेयर हैं, जो बाहर वाले हेयर हैं वो नहीं, जो इन हेयर्स के अंदर हैं हेयर, उनसे वुल तैयार होती है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनेगा हमारा, जो वुल है वो कौन-कौन से एनिमल के हेयर से बनती है? तो wool is obtain mainly from several breed of sheep. In addition some breeds of goat like Angora, Cashmere and mohair, and the yak, camel, Angora rabbit, llama, alpaca also provide wool. Okay, for activity number 1, collect picture of animals whose hair are used as wool and prepare the scrapbook. Try to find out the type of wool obtained from each of them. Okay, it is your task, complete it your home. And table number 1, list the Indian breed of sheep. Okay, reason, India में सबसे ज़्यादा वूल किससे बनती है? शीप से। तो हमको शीप के ब्रीड्स पता होनी चाहिए, कौन-कौन सी ब्रीड सबसे ज़्यादा काम में आती हैं। रामपुर, बुशेर, नील, लोही, बखारवल, पटनवड़ी मारवाड़ी, ये नेम है ब्रीड्स के। अब इनकी वुल की क्वालिटी कैसी है? जो रामपुर वाली है मीन्स फर्स्ट, इसकी वुल कैसी होती है? ब्राउन। तो जब भी आपको मार्केट में ब्राउन फ्लीस वाली वुल दिखाई दे नेचुरल, अगर उसको डाई नहीं किया है तो ये कौन सी वाली रेस से आएगी? रामपुर, वो शहर। कहाँ मिलेगी ये हमको? उत्तर प्रदेश एंड हिमाचल प्रदेश। नाली, ये सेकंड, ये कहाँ मिलेगी? इसकी वुल कैसी होती है? कारपेट वुल होती है। कारपेट बनाने की जो वुल इस्तेमाल होती है वो नाली ब्रीड की होती है। कहाँ मिलती है? राजस्थान, हरियाणा एंड पंजाब। थर्ड लोही, इस ये वुल कैसी होती है? गुड क्वालिटी वुल है, राजस्थान एंड पंजाब में मिलती है। ठीक है। बखरवल वुलन शॉल्स, ठीक है, जो शॉल के लिए जो स्पेशल वुल यूज़ में आती है वो कौन सी है? बखरवल। ठीक है, कहाँ पे मिलती है? जम्मू एंड कश्मीर। थर्ड है पटनवड़ी। अब पटनवड़ी जो वुल है इसकी क्वालिटी कैसी होती है? होजरी वुल होती है। अब ये होजरी वुल जो होजरी क्लोथ्स वगैरह आते हैं उसमें जो वुल का यूज़ होता है वो पटनबड़ी वुल होती है। कहाँ मिलती है ये? ये मिलती है गुजरात में। गुजरात में एक वुल और है मारवाड़ी। अब ये जो मारवाड़ी वुल है ये क्या किस काम में आती है, कैसी वुल होती है? ये कोर्स वुल होती है, मोटी। ठीक है, तो ये आपको वेराइटीज़ भी याद रखनी है। ठीक है, चलिए फिर activity number second, obtain an Indian map, map showing its state. Mark the state where each of different variety of sheep are found. Use different color to represent the location of different wool yielding animals. Okay, ये भी आपका एक्टिविटी है, आप इसको घर पे प्रिपेयर कर सकते हैं। आपको एक मैप लेना है, उस मैप में आपको उन स्टेट्स को मार्क करना है डिफरेंट कलर से। ठीक है, और ये बताना है कि जो शीप है वो कौन सी स्टेट में है और उस शीप का नाम लिख देना है आपको। ठीक है, और ये फिर मैप को आप अपने आंसर कॉपी में पेस्ट कर दीजिएगा और नीचे लिख दीजिएगा activity number two chapter three. Next है rearing and breeding of sheep. तो ये हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। आज हम इतना ही रखते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर का आप इंतजार कीजिए। तब तक अपने घर में बने रखिए, स्टे होम स्टे सेफ। तब तक के लिए गुड बाय।